इस वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगते तो इस वीडियो को भीना लाइक किये मत जाना अगर आप इस चैनल पर न्यू आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किये भीना मत जाना सुगाश टेंट ओफ जन्वरी को शोमी ने अपना रेड्मी नोट 7 लाँच कर दिया स्नाइब रेगन 660 के साथ और 48 मेगा पिक्सल के रियर कैमरा के साथ और साथ ही में अपने रेड्मी नोट 7 प्रो को भी कनफर्म कर दिया जो कि फरवरी के स्टार्टिंग वाले वीक में आने वाला है और उसके जितने भी स्पेक्स से वो लगभगले बग सब को पता चल चुके हैं इस वीडियो में आपको पूरा पूरा सपेक्स बताने वाला हूं जो रियल आने वाले है रिड्मी नोट 7 प्रो में तो ह начинаем सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजैन के बारे में डिजैन आपको Total 1 Redmi Note 7 वाला ही देखना को मिले गग और बात कि जाए प्रोसेसर के बारे में तो आपको इसमें Snapdragon 675 देखने को मिलेगा क्योंकि यह तो कंफर्म कर दिया था शौमी ने कि इसमें आपको 48MP का सेंसर देखने को मिलेगा पीछे और इसमें जो आपको सेंसर मिलने वाला है वो सेंसर देखने को मिलेगा और और वहाई जौरेड्य और अपको इसमें आपको 1.8 का पर्चर भी देखने को मिलनेवाला है जो कि बहुत ही बड़ा पर्चर है तो guys rear में आपको 48 Megapixel प्लस 8 Megapixel का sensor मिलनेवाला है और अगर बात कि जाए front camera के बारे में तो front में आपको 20 Megapixel का sensor देखने को मिलेगा Redmi Note 7 Pro में और अगर बात कि जाए इसकी battery के बारे में बैटरी आपको टिपिकल नोट स्टाइल में आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगे रिट्मी नोट 7 प्रो में और अगर आप करें स्क्रीन साइज के बारे में तो स्क्रीन साइज आपको 6.3 इंच की देखने को मिलेगी फुल एच डी प्लस वाली और अगर अब बात की जाए इसके स्टोरेज के बारे में तो स्टोरेज आपको तीन वेरियंस देखने को मिलेंगे 4G RAM 64GB इंटरल स्टोरेज के साथ 6GB RAM 64GB इंटरल स्टोरेज के साथ और 6GB RAM 128GB इंटरल स्टोरेज के साथ USB Type-C आपको इसमें देखने को मिलेगा और इसमें आपको Fast Charging का भी Option देखने को मिलेगा और Headphone Jack भी देखने को मिलेगा तो basically अगर देखा जाए तो यह Redmi Note Series में सबसे अच्छा फोन आने वाला है अभी तक का Xiaomi का और एक बहुत ही value for money phone होने वाला है क्योंकि इसकी जो प्राइजिंग है यह भी आपको 16-174 रुपए के बीच में रखी जाएगी जो कि अभी के हिसाब से Snapdragon 675 के हिसाब से बहुत ही कमाल के होने वाली है और अगर इसके OS के बारे में बात की जाए तो आपको MIUI 9 देखने को मिलेगा इसमें Android 9.0 के साथ और अगर इसके launch date के बारे में बात की जाए तो आपको चाइना में यह February के पहले week में देखने को मिलेगा तो इसी के साथ साथ हम इतना तो expect करी सकते हैं कि आपको यह February के end तक प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किये मत बीना मत जाना मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए